नमस्कार, आप सभी Anganwari बहनों का आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो जैसे कि आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि जो गर्भवती महिला है उसको स्तनपान कराने वाली माता में कैसे ट्रांसफ़र करेंगे, इस बच्चे का जन्म हुआ है उसका रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, और तमाम तरह के Anganwari सेविकाओं का कन्फ्यूज़न है कि जो भी लाभार्थी है उनके मोबाइल पर हम ओटीपी कैसे भेजेंगे, और साथ ही साथ ये जो बच्चे हैं उनका ग्रोथ मॉनिटरिंग किस प्रकार से करेंगे, कैसे उसमें बच्चों का हाइट और वेट डालेंगे, तमाम तरह की जो जानकारी है आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो अगर आप सभी Anganwari सेविकाओं को इस तरह की परेशानी है तो आप लोग इस वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें। मैं आपको क्लियर तरीके से समझाऊंगा कि कैसे कैसे क्या करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूं कि जो गर्भवती महिला है उसको स्तनपान में कैसे ट्रांसफ़र करना है और उसके बाद जिस बच्चे का जन्म हुआ है उसका रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करना है। तो गर्भवती से स्तनपान कराने वाली महिला में ट्रांसफ़र करने के लिए आपको गर्भवती महिला का कैटेगरी ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोग थ्री डॉट देख रहे हैं, जिस भी गर्भवती महिला को ट्रांसफ़र करना है स्तनपान कराने वाली माता में, तो उसको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे माइग्रेट प्रोफाइल का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक कर देना है। जिस दिन बच्चे का जन्म हुआ है यानी कि गर्भवती महिला का डिलीवरी की तारीख यहाँ पे आपको दर्ज कर देना है। दर्ज करने के बाद यहाँ आपको माइग्रेट कर देना है। जैसे ही आप माइग्रेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आएगा, जिसमें पूछेगा क्या आप कंफर्म हैं कि इस लाभार्थी को दूसरे स्तनपान कराने वाली कैटेगरी में ट्रांसफ़र करना है। तो आपको हिंदी में लिखा होगा ठीक, इंग्लिश में देख रहे होंगे तो वहाँ पे लिखा होगा कंफर्म, तो आपको ठीक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ से जिस भी लाभार्थी को आपने माइग्रेट किया है वो स्तनपान कराने वाली महिला में ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो आपको स्तनपान कराने वाली महिला में जाके चेक कर लेना है कि जिसको हमने ट्रांसफ़र किया है वो इस कैटेगरी में आई है कि नहीं। तो यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद देखिए, अगर आपने ट्रांसफ़र कर लिया फिर आपको क्या करना है, जिस बच्चे का जन्म हुआ है उसका हमको रजिस्ट्रेशन करना है। जीरो से सिक्स महीने वाले बच्चे कैटेगरी ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे हमको क्या करना है, जिस बच्चे का जन्म हुआ है उसका यहाँ पे नाम जोड़ना है। तो लाभार्थी जोड़े पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे उस बच्चे का नाम लिख देना है। आधार संख्या नहीं है तो छोड़ देना है, स्वास्थ्य आईडी छोड़ देना है और जन्म की तारीख आपको यहाँ पे दर्ज करना है। जिस दिन बच्चे का जन्म हुआ है उसकी तारीख आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद बच्चा मेल है या फीमेल उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। पिता का नाम डालना है, फिर उसके बाद माता का नाम डालना है। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, जो जो बच्चे का माता पिता हैं उनका मोबाइल नंबर उसको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे उस बच्चे का वज़न लिखना है, जितने किलोग्राम उसका वज़न होगा जन्म के समय उसका डिटेल्स डालना है। फिर उसके बाद उसको सेंटीमीटर में यहाँ पे लिख देना है। सेंटीमीटर में लिखने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने ओटीपी ओटीपी वेरिफिकेशन करने का ऑप्शन मांगेगा, यानी कि उस लाभार्थी के मोबाइल पे चार नम, चार अंकों का ओटीपी भेजा गया है। वो ओटीपी आपको वहाँ पे चार स्क्वायर बॉक्स मिलेंगे, आपको सही सही वहाँ पे ओटीपी दर्ज कर लेना है, जो कि ओटीपी सिर्फ पाँच मिनट के लिए वैलिड रहेगा। तो आपको वहाँ पे ओटीपी डाल के वेरीफाई का ऑप्शन मिलेगा, तो उसको आप लोग वेरीफाई कर दीजिएगा। करने के बाद यहाँ पे देखेंगे कि उस बच्चे का जो नाम हमने डाला था इस कैटेगरी में आ गया है। आने के बाद उस बच्चे का ऑप्शन इस प्रकार से दिखाएगा, यानी कि जो यहाँ पे गोल घेरा सभी में दिखा रहा है, जो नया नया बच्चा यानी कि जीरो मंथ का बच्चा है उस उस बच्चे में ऐसा गोल घेरा नहीं दिखाएगा, क्योंकि वो अभी जीरो मंथ का है। वो बच्चा एक मंथ का जब हो जाएगा, जिसमें कि हम लोग उसका हाइट और वेट डालेंगे एक महीने के बाद, तो उसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन जो कलर शो होगा वो उस कैटेगरी में दिखाने लगेगा। तो यहाँ तक आप लोगों को क्लियर समझ में आ गई होगी कि किस प्रकार से गर्भवती महिला से स्तनपान में ट्रांसफ़र करना है, उसके बाद उस बच्चे का रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि हम लाभार्थी के मोबाइल पे ओटीपी वेरिफिकेशन ओटीपी कैसे भेजें। तो गर्भवती महिला का लिस्ट हमने ओपन किया है और ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे एरो का निशान जो दिखा रहा है, एरो के निशान पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक वेरीफाई नाउ का ऑप्शन मिलेगा। जैसे ही आप लोग यहाँ पे फ़ोन वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक नंबर आएगा, जो नंबर आपने उस लाभार्थी का डाला होगा रजिस्ट्रेशन करते समय, तो वो नंबर आपको यहाँ से दिख जाएगा। तो उसको क्या करना है कि यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो उस लाभार्थी के मोबाइल पे ओटीपी भेजा जाएगा, जो कि ओटीपी चार अंकों का होगा। आपको उस लाभार्थी के मोबाइल से ओटीपी निकाल लेना है। निकालने के बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई कर देना है कि हमारा ओटीपी नंबर वेरीफाई नहीं हो रहा है। तो वेरीफाई कैसे होगा, जब आपको ओटीपी भेजा जा रहा है उसके पाँच मिनट के अंदर ही आपको वेरीफाई कर लेना है। अगर वेरीफाई नहीं होता है तो फिर से आपको रीसेंड का ऑप्शन मिलेगा, आपको उस लाभार्थी के मोबाइल पे रीसेंड कर देना है, यानी कि फिर से एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे वेरीफाई कर देना है। ओटीपी कैसे भेजना है आपको यहाँ से पता चल गया। तो सभी लाभार्थियों के एरो पे क्लिक कर कर के देखेंगे वेरीफाई नाउ, जि, जिनका वेरीफाई नहीं हुआ है उनका बारी बारी से उनको वेरीफाई कर देना है। उसके बाद स्तनपान कराने वाली माता में भी वैसे ही करना है। देखिए यहाँ पे हमने आधार वेरीफाई कर लिया है और फ़ोन नंबर भी वेरीफाई कर लिया है। तो ऐसे ही आपको यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको दोनों चीज़ कर लेना है। देख सकते हैं यहाँ पे आधार वेरीफाई है और यहाँ पे फ़ोन नंबर वेरीफाई नहीं है। तो फ़ोन नंबर वेरीफाई करने का प्रोसेस मैंने आपको बता दिया कैसे करना है। सभी लाभार्थियों में वैसे ही आपको प्रोसेस करना है। तो देखिए यहाँ पे आपको इन प्रोग्रेस दिखा रहा है, यानी कि इनका जो आधार नंबर हमने डाला है उस आधार नंबर में कुछ ना कुछ मिसमैच है, इसलिए इनका प्रोग्रेस दिखा रहा है, जिसमें कि आपको आधार नंबर, जन्म की तारीख, लाभार्थी का नाम, तो उस लाभार्थी का जो भी डिटेल्स है सही से मिलान करके आपको सबमिट कर देना है। सबमिट जैसे ही कीजिएगा, करने के बाद अगर ग्रीन कलर का ऑप्शन दिखा दे रहा है तो यानी आधार आपका सही है। अगर इन प्रोग्रेस दिखा रहा है तो समझ लेना कि आपका आधार में कुछ ना कुछ मिसमैच है। और उसके बाद जो बच्चे हैं, बच्चों की कैटेगरी ओपन करना है, जैसे कि ग्रोथ मॉनिटरिंग उनका करना है तो सभी बच्चों में आपको ग्रोथ मॉनिटरिंग का रिपोर्ट भरना है कि उनका हाइट वेट कितना है। तो आपको किसी भी बच्चे का, यहाँ पे सभी बच्चे का थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, किसी भी बच्चे का आपको थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करते ही यहाँ पे यानी कि विकास की जो ग्रोथ मॉनिटरिंग है उस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जो ये मैं बता रहा हूँ, कई सेविकाओं को ये भी समझ में नहीं आ रहा है कि उनका ग्रोथ मॉनिटरिंग कैसे करना है। तो एक बार और मैं आपको बता देता हूँ कि किसी भी बच्चे का ग्रोथ मॉनिटरिंग करने के लिए आपको थ्री डॉट पे जाना है। थ्री डॉट पे जाने के बाद यहाँ पे जो देखिए विकास की ग्रोथ मॉनिटरिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऐसा पेज ओपन होगा। उसके बाद आपको उस बच्चे के हिसाब से जितना हाइट है और उसका जितना वज़न है उतना डाल के यहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट करने के बाद आपको यहाँ से देख सकते हैं कि उस बच्चे का हाइट वेट डाला गया है। यहाँ पे आपको सारी चीज़ डिटेल्स दिखा देगी। जैसे ही एरो वाले पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए जो बच्चे का स्टेटस है वो नॉर्मल है। तो इस प्रकार से जो भी बच्चे हैं उनका ग्रोथ मॉनिटरिंग कर लेना है। गर्भवती महिला से स्तनपान में ट्रांसफ़र करने के बाद उस बच्चे का जिसका जन्म हुआ है उसका रजिस्ट्रेशन कर लेना है। और जो ओटीपी वेरिफिकेशन है वो किस प्रकार से करना है वो भी मैंने आपको इस वीडियो में क्लियरली समझा दिया है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ जानकारी मिल गई होगी कि कैसे कैसे क्या करना है। वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।